नमस्कार सभी को, मैं Sudha Goswami एक बार पुनः अपने चैनल में आप सबका बहुत बहुत अभिनंदन करती हूँ। आज हम नया वीडियो लेके आए हैं। बहुत लोगों ने कहा कि मैम अक्टूबर और नवंबर माह का मिशन शक्ति के अंतर्गत जो भी आपके विद्यालय में कार्य हुआ है उसकी पूरी कार्य योजना शेयर करिए। तो सबसे पहले इस वीडियो में आपको अक्टूबर माह में क्या क्या मिशन शक्ति और मीना मंच के अंतर्गत कार्य हुआ है देखने को मिलेगा। बहुत ही रोचक वीडियो है। किस तरह से आप मिशन शक्ति के अंतर्गत कार्य करा करके रजिस्टर वर्क कर कर सकते हैं, इस वीडियो में देख सकते हैं। तो सबसे पहले आइए देखते हैं अक्टूबर माह में हमें मिशन शक्ति के अंतर्गत करना क्या था, जो हमें कार्य योजना मिली है विभाग के द्वारा। तो सबसे पहले उसको देख ले। तो मिशन शक्ति फ़ेज़ थ्री के अंतर्गत हमें अक्टूबर माह में जो कार्य करना था वो था विद्यालय स्तर मोहल्ला कक्षा के दौरान छात्राओं को सुरक्षा संरक्षा के संबंध में घरेलू हिंसा, बाल हिंसा, छेड़छाड़, safe unsafe touch, helpline number की जानकारी देना और 15 अक्टूबर को ग्लोबल हैंड वॉश डे पर हाथ धोने के तरीके का अभ्यास कराना। ये पूरा कार्य हमें अक्टूबर माह में करना था मिशन शक्ति के अंतर्गत। इसी के आधार पे पूरा कार्य कार्य योजना बनाई गई है और विद्यालय में कार्य कराया गया है। तो चलिए देखते हैं क्या-क्या किया गया और किस तरह से रजिस्टर वर्क आप कर सकते हैं इसके आधार पर। तो सबसे पहले हेडलाइन, अक्टूबर माह में मिशन शक्ति व मीना मंच के अंतर्गत हुए विद्यालय में कार्यों का विवरण, पूरी कार्य योजना। तो ये कुछ आकर्षक रूप में हमने बनाने का प्रयास किया है। सबसे पहले प्रथम शनिवार दो दस दो हज़ार इक्कीस, दो दस दो हज़ार इक्कीस को गांधी जी व शास्त्री जी की जयंती को राष्ट्रीय पर्व के रूप में विद्यालय में धूमधाम से मनाया गया। इस अवसर पर बच्चों द्वारा रोल प्ले किया गया। रोल प्ले के द्वारा बच्चों को गुड टच और बैड टच, जो हमें मिशन शक्ति के अंतर्गत बताना है बच्चों को, विषय में बताया गया। फ़ोन पर वीडियो भी दिखाया गया जिसमें आ, कौन सा टच सेफ होता है, कौन सा, एक कार्टून छोटा सा वीडियो था, उसके माध्यम से बच्चों को दिखाया गया कि किस तरह से छूना ठीक होता है, कौन से पार्ट छूने चाहिए, कौन से नहीं छूने चाहिए, और अगर कोई गलत तरीके से छूता है तो आपको अपने घर में बड़ों को बताना है, उसका विरोध करना है।
तो माध्यम से बच्चों को लघु कार्टून फ़िल्म दिखाई गई और बच्चों को जागरूक किया गया कि क्या सही है और क्या गलत है। तो ये प्रथम शनिवार को हुआ अक्टूबर माह का दो दस दो हज़ार इक्कीस गांधी जयंती के अवसर पर। अब आते हैं दूसरे शनिवार की तरफ़, नौ दस दो हज़ार इक्कीस दिन शनिवार। तो पंद्रह तारीख को ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे मनाया गया था तो उसकी तैयारी के लिए नौ दस दो हज़ार इक्कीस को बच्चों को गतिविधि के माध्यम से हाथ धोने का सही तरीका सिखाया गया। हाथ धोने से होने वाले फ़ायदे व किस प्रकार हम हाथ धुल करके हाथ को साफ रख करके बहुत सी बीमारियों से बच सकते हैं, बच्चों को बताया गया। तो ये था दूसरे सप्ताह का कार्य। बच्चों को बताया गया कि किस तरह से वो भली प्रकार से हैंड वॉश कर सकते हैं, हाथ धुल सकते हैं। प्यारी सी कविता भी इस पर कराई गई और बच्चों को हैंड वॉश के फ़ायदे बताए गए। तो चलिए कविता की तरफ़ चलते हैं। जब भी हम कुछ खाएँ, पहले हाथ धोने जाएँ। जब भी हम कुछ खाएँगे, पहले हाथ धोने जाएँगे। बीमारियों को दूर भगाएँगे, ताकतवर हम सब बन जाएँगे। बीमारियों को दूर भगाएँगे, ताकतवर हम सब बन जाएँगे। इसका वीडियो भी आप हमारे यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं किस तरह से बच्चों ने हैंड वॉश करते हुए ये कविता गाई और हैंड वॉश के फ़ायदे भी बताए। तो ये था दूसरे सप्ताह का कार्य जो हमें मिशन शक्ति के अंतर्गत कराना था। अब आते हैं सोलह दस दो हज़ार इक्कीस दिन शनिवार, तीसरा शनिवार। तो सोलह दस दो हज़ार इक्कीस को मीना मंच के अंतर्गत बच्चों को बाल विवाह से होने वाले नुकसान के बारे में बताया गया। बाल विवाह हमारे पर आ, समाज की बहुत गंदी सी बुरी कुप्रथा है जिसको अब समाप्त हो जाना चाहिए, लेकिन ग्रामीण परिवेश में अभी भी इसका चलन है। एक लघु नाटक रीना की शादी बच्चों के द्वारा कराया गया। इसका प्रिपरेशन पहले कराया गया था, जिसमें कम उम्र में विवाह होने से रीना को क्या क्या परेशानियाँ हुई उसको दिखाया गया। इस अवसर पर कुछ महिला अभिभावकों की भी उपस्थिति रही और उनको जागरूक किया गया। बताया गया कि विवाह की सही आयु क्या है, अट्ठारह वर्ष लड़की और इक्कीस वर्ष लड़का, ये हमारे कानून में भी है। उसके पहले अगर विवाह होता है तो वो गैर कानूनी माना जाता है, बाल विवाह की मान्यता नहीं है।
तो ये पूरा कार्य कराया गया सोलह दस दो हज़ार इक्कीस तृतीय शनिवार को मिशन शक्ति और मीना मंच के अंतर्गत। अब आते हैं तेईस दस दो हज़ार इक्कीस दिन शनिवार, चौथे शनिवार की तरफ़ आते हैं। तेईस दस दो हज़ार इक्कीस को मिशन शक्ति के अंतर्गत बच्चों को पॉक्सो एक्ट जो बच्चों के लिए है कि अगर उनके साथ कोई भी शारीरिक छेड़छाड़ या इस तरह का होता है तो इस एक्ट के तरफ़ आप प्रयोग कर सकते हैं। पॉक्सो एक्ट के बारे में विस्तार से बच्चों को बताया गया। एक लघु फ़िल्म जो पॉक्सो एक्ट पर आधारित थी, बच्चों को दिखाया गया। बच्चों को सही चीज़ों की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है और विद्यालय सबसे अच्छा माध्यम है जहाँ से उन्हें ये सारी चीज़ें बताई जानी चाहिए और बताई जा रही हैं। उसके बाद बच्चों को हेल्पलाइन नंबर के बारे में पुनः जानकारी दी गई। व बच्चों को हेल्पलाइन, बच्चों को हेल्पलाइन नंबर के बारे में जानकारी दी गई और बच्चों से हेल्पलाइन नंबर लिखवाए भी गए। हमारे विद्यालय में हेल्पलाइन नंबर बाहर ही लिखे हुए हैं ताकि कोई गार्जियन आए तो उनको भी सरलता से ये दिख जाए और कई बार सबको बताया भी जा चुका है। उसके बाद आते हैं तीस दस दो हज़ार इक्कीस दिन शनिवार। तीस दस दो हज़ार इक्कीस को बच्चों को लघु नाटक मुझे बुलाओ, सहायता पाओ कराया गया। बहुत ही ज्ञानवर्धक नाटक रहा ये, छोटा सा लघु नाटक। और इसका मुख्य उद्देश्य किस परिस्थिति में कब, कम कम कौन सा एंबुलेंस का कौन सा नंबर है, कब helpline number, child helpline number, महिला हेल्पलाइन नंबर, कौन से नंबर कब आप इस्तेमाल करेंगे, किन परिस्थितियों में आप किस नंबर का उपयोग करेंगे, उसको दिखाया गया। बच्चों ने उत्साह से प्रतिभाग किया और हेल्पलाइन नंबर का सही उपयोग जाना। तो ये नाटक का रूप देने की वजह से बच्चों ने बहुत सरलता से कि मैं ये हेल्पलाइन, बच्चे खुद बने कि मैं ये हेल्पलाइन नंबर हूँ और मैं इस काम आता हूँ। जब आपको ऐसी कोई ज़रूरत हो तो आप हमें तुरंत बुला सकते हैं। तो ये था पूरा एक कार्य, पूरी कार्य योजना हमारी किस तरह से इसका क्रियान्वयन किया जाएगा। देखिए इस तरह से पूरा।
एक बार पुनः देख लीजिए। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और बहुत से अच्छे वीडियो आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं एक नए कार्य के साथ। आप सब अपना बहुत ध्यान रखिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।